कल मैंने सेकंड चैप्टर लर्न करने के लिए दिया था, है ना? सभी ने लर्न कर भी लिया होगा, है ना? गेट खोल दो, खोल दोगे? तो जितने भी सेंटेंसेस अभी मैंने बोले, एक बात आपने नोटिस की होगी कि सभी सेंटेंसेस के लास्ट में मैंने है ना वर्ड का यूज़ किया है। और देखिए, जब भी हम हिंदी के सेंटेंसेस में है ना वर्ड का यूज़ करते हैं तो वो क्वेश्चन नहीं पूछते, हम बस जस्ट कंफर्मेशन मांगते हैं। गेट खोल दोगे, खोल दोगे? तो मैं वहाँ पे क्वेश्चन नहीं पूछ रही हूँ, मैं जस्ट कंफर्मेशन मांग रही हूँ कि क्या तुम गेट खोल दोगे, ठीक है। अब आज बहुत ठंड है, तो ठंड तो है, तो जस्ट मैं आपसे कंफर्मेशन मांग रही हूँ कि आज बहुत ठंड है, है ना? ठंड है, इसका मतलब है कि आपको भी ठंड लग रही है, है ना? तो है ना, जब वर्ड English में यूज किए जाते हैं तो हम उन्हें जानते हैं क्वेश्चन टैग के नाम से। Hello everyone, welcome back my YouTube channel Aarti English classes. I am Aarti. आज मैं आपको कराने जा रही हूँ the most important rules related to the question tag. तो देखिए, ये एक ऐसा टॉपिक है जिसको यूज़ करके आप अपनी कन्वर्सेशन को बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव बना सकते हो। साथ ही साथ जितने भी competitive exams हैं वहाँ से क्वेश्चन आते हैं, है ना? जो जितने भी सारे एस्पिरेंट्स हैं जो किसी न किसी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर दे चुके हैं, वो अच्छे से पहचान जाएंगे कि यस, यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में आते ही आते हैं। तो देखिए, अगर आपको आते हैं Question Tags तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं आते तो video के लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। सारे के सारे जितने भी एक्स्ट्रा इफेक्ट है इसके बारे में वो मैं आपको बताऊंगी। छोटे मोटे कॉमन चीज़ें तो देखिए हर किसी को पता ही होता है Question Tags के बारे में, थोड़ी बहुत नॉलेज होगी I think सभी को, बट इसके बारे में जो एक्स्ट्रा फैक्ट्स होते हैं जो कि एग्जाम में आने के चांसेस होते हैं और जिनका यूज़ आप अपने conversation में यूज़ भी कर सकते हो और इंप्रेसिव बना सकते हो, वही मैं आपको बताने वाली हूँ इस video में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की video without any delay, that is related to the question tags. ये कुछ रूल्स हैं, इन रूल्स को आप अच्छे से रीड आउट कीजिए तो आपके लिए Question Tags को लगाना बहुत ईजी हो जाएगा। देखिए यहाँ पे जो मैंने फोर सेंटेंसेस लिखे हैं उनके Question Tags हम बनाने वाले हैं अभी, बट ये तो जस्ट एक कॉमन से सेंटेंसेस है। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे फैक्ट है जो कि आपको जानने होंगे Question Tags को फॉर्म करने से पहले। तो हम बढ़ेंगे सिंपल से थोड़ा कॉम्प्लेक्स की तरफ, ठीक है। तो पहले सिंपल सेंटेंसेस को देख लेते हैं, सिंपल टैग्स देख लेते हैं कैसे फॉर्म होते हैं। तो ये कुछ रूल्स हैं, इनको आप ध्यान से पढ़िए। फर्स्ट है, फर्स्ट रूल है सब्जेक्ट is a pronoun. जब भी हम क्वेश्चन टैग बनाएंगे उसका जो सब्जेक्ट होगा वो हमेशा क्या होगा, प्रोनाउन होगा, नाउन को हम यूज नहीं कर सकते। Second, question tags never starts with capital letter. जब भी हम क्वेश्चन टैग बनाएंगे तो जो भी, जहां से भी हम क्वेश्चन टैग बनाना शुरू करेंगे वहां से लेटर कभी भी कैपिटल यूज नहीं करना है, हमें स्मॉल लेटर यूज करना है। नेक्स्ट, स्टेटमेंट पॉजिटिव। अगर स्टेटमेंट पॉजिटिव है मीन्स हमें पॉजिटिव सेंटेंस दिया गया है तो क्वेश्चन टैग नेगेटिव बनेगा, और अगर स्टेटमेंट नेगेटिव दी गई है तो पॉजिटिव क्वेश्चन टैग बनेगा। तो ये आप अपने माइंड में ध्यान रखिएगा, positive sentence negative question tag, negative sentence positive question tag, ठीक है। Next, contracted helping verb is use. यानी जितने भी हम ऑक्सिलरी वर्ब यूज करने वाले हैं इसमें, राइट। ऑक्सिलरी वर्ब आपको पता ही होगा, is are am was were has have had, ये सारे के सारे डू डज सारी ऑक्सिलरी वर्ब होती है। तो इनमें हमें उन्हीं को यूज करना है अकॉर्डिंग टू द टेंस। जितने भी यूज होगी कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म में यूज होगी। मीन फॉर एग्जांपल अगर मुझे लिखना है डू नॉट, तो डू नॉट नहीं लिखना, उसको डोंट करके हमें लिखना है, तो वो कहलाती है कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म। अब देखिए ये सारे के सारे आपको समझ में आ गए होंगे रूल्स। अब इनको देखिए कैसे हमें बनाना है। She is not working. And second बात, आपको एक और बात याद रखनी है कि सेंटेंस में जो भी ऑक्सिलरी वर्ब दी गई होगी वो उसी का ही क्वेश्चन टैग बनाना है। या फिर सपोज कीजिए कि अगर आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस दिया है पॉजिटिव, क्योंकि उसमें तो हमें वर्ब नहीं मिलेगी, सेंटेंस ऐसा आ जाएगा he works, he eats the food, इस तरीके से सेंटेंस दे दिया जाएगा तो उसमें तो वर्ब हमारे सामने आएगी नहीं। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि अगर प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस दे दिया तो उसमें डोंट या फिर डजेंट यूज होगा, एंड अगर पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस दे दिया है तो उसमें डिंट यूज होगा, क्योंकि उनकी हेल्पिंग वर्ब do does होती है, प्रेजेंट इंडेफिनिट की do does and past indefinite की डिड। पॉजिटिव सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब आपको नहीं मिलेगी। अब ये आप समझिए, सेंटेंस देखिए, शी इज नॉट वर्किंग। अब आप देखते ही पहचान गए होंगे कि सेंटेंस यहाँ पे नेगेटिव है। अब जब नेगेटिव सेंटेंस है तो हमें पॉजिटिव बनाना है, और मैंने आपको बताया कि हेल्पिंग वर्ब भी हमें उसी टेंस की ही यूज करनी है जो हमें दी गई है। तो पॉजिटिव सेंटेंस है, सब्जेक्ट है शी, तो शी को ही लेना है, इज को ही लेना है। तो क्या क्वेश्चन टैग हो जाएगा, इज शी क्वेश्चन टैग। तो शी इज नॉट वर्किंग, तो इसका क्वेश्चन टैग क्या हो जाएगा, हमने इसी की हेल्पिंग वर्ब को लिया एंड प्रोनाउन को हमने लिया इज शी। नेक्स्ट देखिए, they had not gone there. अब यहाँ पे ऑक्सिलरी वर्ब क्या है, क्या है, हैड, एंड सब्जेक्ट क्या है, दे। इसी को लेंगे, नेगेटिव है तो पॉजिटिव बने, क्वेश्चन टैग हो जाएगा हैड दे, हैड को हम लेंगे और ये हो जाएगा प्रोनाउन हम लेंगे। मैंने आपको बताया है कि जब भी हम क्वेश्चन टैग बनाएंगे तो नाउन हम सब्जेक्ट में यूज नहीं कर सकते। अगर यहाँ पे प्रोनाउन दिया है तो बहुत अच्छी बात है, आप उसी प्रोनाउन को उठा के वहां पे यूज कर लीजिए। नेक्स्ट देखिए, you will do this job. अभी पॉजिटिव सेंटेंस है, मीन्स यहाँ का जो क्वेश्चन टैग है वो नेगेटिव बनेगा, तो कैसे बनेगा, तो आप विल लीजिए। विल को हम कैसे, मैंने आपको बताया कि कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म ही यूज करनी है, तो विल की कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म होती है वोंट। वोंट हमने लिया एंड सब्जेक्ट क्या है, यू, तो हम यहाँ पे लेके आ जाएंगे यू को एंड क्वेश्चन टैग। ठीक है, you will do this job, क्या तुम इस जॉब को करोगे, क्या तुम नहीं करोगे, मीनिंग ये है इसका। अब नेक्स्ट देखिए, वी शैल प्ले, हम खेलेंगे, तो पॉजिटिव सेंटेंस है, नेगेटिव क्वेश्चन टैग बनेगा, तो क्या हो जाएगा, शैंट वी। थोड़े से क्वेश्चन टैग को भी आपको ध्यान में रखना है कि जब भी हम विल को यूज करेंगे तो विल नॉट यूज नहीं होगा, मीन्स हम यहाँ पे V I double L N T नहीं कर सकते, वोंट हमें यूज करना है। और जब हमें शैल को यूज करना है तो शैल का शैल और प्लस ऊपर टी नहीं लगाएंगे, एपोस्ट्रोफी टी नहीं लगाएंगे, तो हमें कैसे यूज करना है, शैंट वी, ये भी आपको ध्यान में रखना है। कभी कभी लर्नर्स यही कर देते हैं कि अगर डू नॉट आया है तो वो डोंट करते हैं, डजेंट आया तो डजेंट हो जाता है, वॉज नॉट आया है तो वॉजेंट हो जाता है। तो यहाँ पे लर्नर्स को थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है कि वो क्या करके आ जाते हैं। ऐसा मत कीजिएगा कि अगर क्वेश्चन टैग शैल का बनाना हो तो आप ऐसे करके मत, शैल आपने यूज़ किया, एन यूज़ किया, ओ टी, ऐसे यूज़ मत कीजिएगा। अगर आप ऐसे यूज़ करते हैं तो गलत हो जाएगा। तो विल का आप देख लीजिए वोंट होता है और शैल का शैंट होता है, इस बात को याद रखिएगा आप लोग। तो ये तो आपने देखा कि किस तरीके से हम कॉमन से हम रूल यूज़ करते हैं, हम कॉमन सेंटेंसेस को कैसे बनाते हैं, लेकिन बहुत सारे सेंटेंसेस ऐसे होते हैं जहाँ पे अलग अलग टाइप के रूल हमें अप्लाई करने पड़ते हैं। तो कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स इसके बारे में आप देख लीजिए। एक सेंटेंस और आप देखिए, आई एम डूइंग इट। देखिए आई को लेकर एक्सेप्शन है यहाँ पर, आई के साथ में अगर हमें इसका क्वेश्चन टैग बनाना हो और नेगेटिव बनाना हो तो कभी भी एमेंट नहीं होता। आप ये मत सोचिएगा कि हमें अभी मैंने आपको बताया था कि आपको ऑक्सिलरी वर्ब लेनी है और आपको अगर आपको नहीं पता तो आप मे भी ऐसे बना के और एमेंट आप करके आ जाओगे इसका नेगेटिव टैग। बट याद रखिएगा कि एमेंट कभी भी नहीं होता। आई के साथ में जब हम क्वेश्चन टैग बनाएंगे तो एमेंट यूज़ नहीं करेंगे, तो हम क्या यूज़ करेंगे, इसके साथ में आरएंट यूज़ होता है। आई एम डूइंग इट, तो ये हो जाएगा आरएंट आई, कैपिटल में तो नहीं लिखना है, आरएंट आई। तो इस तरीके से आपको आई का याद रखना है और याद रखिएगा एग्जाम में हमेशा एक्सेप्शनल केस ही आते हैं, तो आई के साथ आपको एम नहीं लगाना, क्या यूज करना है आपको, आरएंट का यूज करना है, आरएंट आई। ये दो एग्जाम्पल और आप देखिए, अभी तक जितने भी सारे के सारे एग्जाम्पल्स मैंने आपको कराए उनमें ऑक्सिलरी वर्ब दी हुई थी, मीन्स हमें यहाँ पे इज दिया हुआ है, यहाँ पे हैड है, यहाँ पे विल है, यहाँ पे शैल है, यहाँ पे एम है, ठीक है। तो, तो हमारे लिए ऐसे सेंटेंसेस का क्वेश्चन टैग बनाना बहुत ईजी होता है। क्यों? क्योंकि हमें वहीं से ऑक्सिलरी वर्ब को ले लेने है, ले लेना होता है और प्रोनाउन को ले लेना होता है, दैट्स इट। बट अगर सेंटेंस प्रेजेंट, अभी मैंने आपको बताया था अगर प्रेजेंट इंडेफिनिट का आ जाए फिर पास्ट इंडेफिनिट का आ जाए तो आपको क्वेश्चन, कैसे क्वेश्चन टैग लगाना है। ये सेंटेंस है रोहन प्लेज, तो आपको पता है कि पॉजिटिव सेंटेंस है, नेगेटिव क्वेश्चन टैग बनाना है ना। तो जब हम नेगेटिव क्वेश्चन टैग बनाएंगे इसका, तो हमें हेल्पिंग वर्ब की नीड होगी, इसमें ऑक्सिलरी वर्ब चाहिए। तो आपको पता होना चाहिए कि प्रेजेंट इंडेफिनिट में डू डज का यूज करेंगे। अगर सब्जेक्ट सिंगुलर नंबर होगा तो हम डजेंट का यूज करेंगे, और अगर सब्जेक्ट प्लूरल नंबर होगा तो हम डोंट का यूज करेंगे, और अगर पास्ट का है तो पास्ट में तो चाहे सिंगुलर नंबर हो सब्जेक्ट या फिर प्लूरल हो तो हम वहां पे यूज करते हैं डिड का। तो देखिए कैसे बन जाएगा, रोहन प्लेज, तो हम चूंकि सिंगुलर नंबर है तो हम यहाँ पे यूज करेंगे डजेंट ही। अब मैंने यहाँ पे ही लगाया। अब जो मैंने आपको ये वाला पॉइंट बताया था कि subject is a pronoun, subject हमेशा प्रोनाउन होता है। यहाँ पे रोहन की अभी तक जितने भी यहाँ पे एग्जांपल्स थे आपने देखा होगा कि सब में प्रोनाउन यूज हुए थे। तो प्रोनाउन यूज हुए थे तो क्वेश्चन टैग बनाने में हमें किसी तरह की कोई डिफिकल्टी नहीं हुई थी। वाई? क्योंकि हमने प्रोनाउन वो ही एज इट इज यूज कर दिए थे। बट अगर बाई चांस कोई नाउन आ जाता है सेंटेंस में, रोहन प्लेज आया है यहाँ पे, तो आपको पता ही होगा कि रोहन के लिए हम प्रोनाउन यूज करते हैं ही। अगर यहाँ पे किसी गर्ल का नेम आ जाता तो हम उसके लिए यूज करते शी। तो याद रखिएगा कि प्रोनाउन ही केस हमें यूज करना है क्वेश्चन टैग को फॉर्म करते वक्त। तो ये हो जाएगा रोहन प्लेज, तो हम लिखेंगे डजेंट ही। डजेंट क्यों लिखा?
लर्नर समझ गए होंगे क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस है तो helping verb do does use होती है, तो सिंगुलर नंबर है तो डजेंट ही। रोहन प्लेज, रोहन खेलता है, क्या वह नहीं खेलता, ये मीनिंग निकल के आएगा। अभी देखिए दे लर्न द चैप्टर, अब आपने देख लिया होगा कि ये प्रेजेंट, ये पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है, वर्ब के सेकंड फॉर्म का यूज हुआ है यहाँ पर, तो वर्ब के सेकंड फॉर्म है मीन्स पास्ट इंडेफिनिट, और पास्ट इंडेफिनिट में पॉजिटिव सेंटेंस है, नेगेटिव क्वेश्चन टैग बनेगा तो हमें डिड यूज करना पड़ेगा, तो ये हो जाएगा डिडंट दे, राइट। तो देखिए ये याद रखिएगा क्योंकि एग्जाम में ज़्यादातर इस टाइप के ही आते हैं जहाँ पे आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, क्वेश्चन टैग लगाने के लिए आपको ऑक्सिलरी वर्ब नहीं देगा एग्जामिनर, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है कि कौन से टेंस का सेंटेंस है, आपको उसी के अकॉर्डिंग उसकी ऑक्सिलरी वर्ब यूज करनी है। तो होप ये सारा का सारा समझ में तो आ गया होगा आपको। कुछ और रूल देख लेते हैं इसके। ये वर्ड्स देखिए बहुत अच्छे से आप इनको रीड आउट कीजिए। अगर आपको ये किसी भी सेंटेंस में नज़र आ जाते हैं तो समझ लीजिए कि ये नेगेटिव सेंटेंस है। ये देखने में पॉजिटिव दिखाई देते हैं कुछ वर्ड्स, कुछ तो दिखाई दे जाएंगे आपको कि नेगेटिव है, बट कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं और एग्जामिनर के वही फेवरेट होते हैं जो कि देखने में पॉजिटिव नजर आते हैं बट वो नेगेटिव होते हैं। जैसे barely, hardly, seldom, nobody, no one, neither, nothing, scarcely. तो ज़्यादातर अगर दे बात करती हूँ मैं barely, hardly, seldom and scarcely, तो ये कुछ ऐसे वर्ड है जो एग्जाम में आते हैं। भाई देखिए नोबडी है उसको देखते ही पहचान जाओगे कि नेगेटिव है, नीदर को देख के पहचान जाओगे कि नेगेटिव है, नथिंग को भी आप देखकर पहचान जाओगे कि नेगेटिव है। बट ये कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो पॉजिटिव नहीं होते, देखने में लगते हैं नेगेटिव होते हैं। तो कैसे आप इनको करोगे यूज? तो जब भी आपको ये सेंटेंस में नजर आ जाए और क्वेश्चन टैग बनाना हो तो पॉजिटिव क्वेश्चन टैग बनेगा। ही हैड नथिंग, उसके पास कुछ नहीं है। तो चलो ये तो ईजी है बनाना, तो क्या करेंगे हम, had he, had he, that's all. Next, she seldom weeps. अब देखिए यहाँ पे सेल्डम आया है, आप बहुत कंफ्यूज हो जाओगे कि सेल्डम का तो मीनिंग कभी-कभी होता है, ठीक है, तो नहीं डिफ्रेंशिएट कर पाओगे, तो आपको पता होना चाहिए कि ये नेगेटिव है। तो जब हम इसको सेंटेंस को क्वेश्चन टैग बनाएंगे तो पॉजिटिव बनेगा। तो क्या हो जाएगा, प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस है तो does she, does she, because positive sentence बनेगा, पॉजिटिव क्वेश्चन टैग बनेगा। Why? Because it is a negative word. अब यहाँ पे देखिए, अगर आपको जो स्टेटमेंट दी गई है, राइट, अगर आपको उस स्टेटमेंट में एज अ सब्जेक्ट ये नजर आते हैं, किसी भी सेंटेंस जो भी स्टेटमेंट दी गई है उसका सब्जेक्ट इट है, दिस है, दैट है, तो हम जब क्वेश्चन टैग बनाएंगे तो उसका सब्जेक्ट हम यूज करेंगे इट। अगर दीज आया है, दोज आया है, तो उसका सब्जेक्ट हम यूज करेंगे टैग बनाते वक्त दे। अगर वन आया है तो उसका क्वेश्चन टैग में सब्जेक्ट जो यूज करेंगे वन ही रहेगा, देयर का देयर रहेगा। कैसे देखिए, this is my pen, this is my pen. अब देखिए यहाँ पे क्या है सेंटेंस, जो भी सेंटेंस, जो भी स्टेटमेंट हमें दी गई उसका सब्जेक्ट क्या है, दिस है। और मैंने आपको बताया कि अगर दिस आ गया है तो जब हम क्वेश्चन टैग बनाएंगे तो उसका सब्जेक्ट होगा इट। तो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव सेंटेंस है, बन जाएगा इजंट इट, तो हम यहाँ पे इट का यूज करेंगे। नेक्स्ट देखिए देयर इज नो स्पेस, तो यहाँ पे सब्जेक्ट है स्टेटमेंट का देयर, तो देयर आ जाए सेंटेंस में तो आप, मैंने क्या बताया कि आपको देयर ही यूज करना है, तो क्या नेगेटिव सेंटेंस है तो क्या हो जाएगा is there, positive question tag बनेगा इज देयर। यहाँ पे पॉजिटिव था तो नेगेटिव बनाया हमने इजंट इट का यूज करके, बिकॉज दिस की जगह पे हमें इट का यूज करना है क्वेश्चन टैग में एज अ सब्जेक्ट। एंड अभी देखिए दीज बॉयज आर मैड, अब यहाँ पे दीज आया है तो दीज का हमें क्या करना है, दे करना है, तो क्या हो जाएगा आरंट, क्योंकि पॉजिटिव है तो क्या हो जाएगा aren't they, aren't they. Why, क्योंकि दीज आया है, ठीक है, प्लूरल है, हेल्पिंग वर्ब तो हम यही लेंगे क्योंकि हमें दी हुई है, आर नोट लगाइए एंड दे। तो ये आई थिंक समझ में आया। तो चलो कुछ और फैक्ट्स आप देख लीजिए। देखिए सेंटेंस है somebody invites me, somebody invited me. Second है नन कैन डू इट। तो कैसे क्वेश्चन टैग बनाएंगे, पहले आप क्वेश्चन टैग बना लीजिए, फिर मैं आपको बताती हूँ कि कैसे हमने इसको फॉर्म किया। तो इसका क्वेश्चन क्योंकि पॉजिटिव सेंटेंस है तो नेगेटिव बनेगा, तो ये हो जाएगा didn't they, right. Somebody invited me, तो क्योंकि ये आप अच्छे से पहचाने गए होंगे कि पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है तो डिड का यूज करेंगे है तो हो जाएगा डिडंट दे। नेक्स्ट है नन कैन डू इट, देखिए नेगेटिव है, नेगेटिव है ये सेंटेंस, तो इट मीन्स जो क्वेश्चन टैग होगा पॉजिटिव बनेगा, तो क्या हो जाएगा, कैन दिया हुआ है, कांट दे, कान कैन दे, कैन दे, ठीक है। अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन जरूर आया होगा कि मैम यहाँ पर समबडी यूज हुआ है सब्जेक्ट, यहाँ पे नन यूज हुआ है, तो यहाँ पे दे क्यों यूज हुआ। तो इस बात को आप याद रखिएगा कि अगर स्टेटमेंट जो हमें दी गई है अगर उसका सब्जेक्ट इनडेफिनिट प्रोनाउन है, इनडेफिनिट यानी क्या हमें पता नहीं होता। अब यहाँ पे बात है समबडी, किसी ने मुझे इनवाइट किया, अब किसने किया यह नहीं पता, बट किसी ने इनवाइट किया, तो ये इनडेफिनिट प्रोनाउन है। सेम यहाँ पे नन कैन डू इट, कोई भी ये नहीं कर सकता। अब नन कौन नहीं कर सकता, किसी पर्टिकुलर इंसान को यहाँ पे इंडिकेट नहीं किया गया कि ये काम किस कौन नहीं कर सकता। तो जब भी आपको क्या नजर आ जाए, इनडेफिनिट प्रोनाउन नजर आ जाते हैं स्टेटमेंट का सब्जेक्ट, तो क्वेश्चन टैग का जो सब्जेक्ट होगा वो दे होगा, हमेशा याद रखिएगा। इस फैक्ट को मैं लिख देती हूँ, राइट। अगर इनडेफिनिट प्रोनाउन है तो दे जो है वो सब्जेक्ट होगा question Tags का, तो ध्यान रखिएगा, ये रूल मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये ही आपको माइंड में रखना है।
क्योंकि ऐसे ही सेंटेंस आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। अब ये वाला देखिए, ओपन द डोर, पहले सेंटेंसेस को रीड आउट कीजिए। ओपन द डोर, दरवाजा खोलिए। Don't break the glass, glass मत तोड़िए। माइंड योर ओन बिजनेस, अपने बिजनेस से मतलब रखिए, अपने काम से काम रखिए, इसका मतलब ये है। तो देखिए तीनों जो सेंटेंस है, तीनों के तीनों सेंटेंस इंपेरेटिव सेंटेंसेस है। अब इंपेरेटिव जब सेंटेंसेस होते हैं उनमें सब्जेक्ट तो होता ही नहीं है, राइट। अब जब सब्जेक्ट हमारे पास नहीं है स्टेटमेंट में, तो हम क्या क्वेश्चन टैग में सब्जेक्ट क्या यूज़ करेंगे, ये बात जानने वाली है। तो ध्यान से देखिए हम कैसे इसको बनाएंगे। तो देखिए जब भी इंपेरेटिव सेंटेंसेस आते हैं हमारे सामने, याद रखिएगा, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं कहती हूँ ओपन द डोर, अब मैं डोर मैं कह रही हूँ ओपन द डोर, मैं किसे कहूँगी डोर खोलने के लिए, मीन्स मेरे सामने कोई सेकंड पर्सन है, तुम हो मेरे सामने। तो इंपेरेटिव सेंटेंसेस में अगर सब्जेक्ट नहीं होता है तो समझ लीजिए बात को जिसको कही जा रही है, मीन्स तुम्हें बात कही जा रही है, तो उसका जो सब्जेक्ट होता है काम को करेगा कौन, तुम करोगे काम को, ठीक है। तो हमेशा यू को आप कंसिडर करेंगे एज अ सब्जेक्ट, काम को करने वाला। तो देखिए ओपन द डोर, जब भी सेंटेंस में आपको ऐसे इंपेरेटिव सेंटेंस अगर आपको दे दिए जाए क्वेश्चन टैग बनाने के लिए, तो आपको क्या करना है, तो अगर पॉजिटिव सेंटेंस है तो डेफिनेटली नेगेटिव टैग बनेगा, और अगर नेगेटिव है तो डेफिनेटली पॉजिटिव बनेगा, ये तो आपको पता ही है। तो हम इसको कैसे बनाएंगे, अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा रूल चेंज होता है। अगर सेंटेंस इंपेरेटिव है, पॉजिटिव सेंस जा रही है, कोई फर्क नहीं पड़ता उस बात से। पॉजिटिव अगर सेंटेंस नजर आ रहा है तो आप उसका क्वेश्चन टैग पॉजिटिव भी बना सकते हैं एंड उसका क्वेश्चन टैग आप नेगेटिव भी बना सकते हैं। कैसे, या तो आप ऐसे बनाइए, अगर आप नेगेटिव बनाते हो तो वोंट यू का यूज करेंगे, लेकिन अगर पॉजिटिव बनाएंगे तो यूज होगा विल यू. दोनों तरीके से आप बना सकते हैं, दोनों ही ठीक है। नेक्स्ट देखिए, don't break the glass, glass मत तोड़िए, नेगेटिव है तो ये तो पॉजिटिव बनेगा, अंडरस्टूड है, तो ये हो जाएगा विल यू, ठीक है। तो इसका क्वेश्चन टैग हो जाएगा विल यू. कैसे, अभी मैं आपको बताऊंगी। माइंड योर ओन बिजनेस, अपने काम से मतलब रखिए। देखिए देखने में सेंटेंस आपको पॉजिटिव लग रहा है ये, बट ये सेंटेंस है नेगेटिव। वाई? क्योंकि यहाँ पे किसी को बोला जा रहा है कि भाई मेरे काम में टांग मत अड़ाइए, आपको क्या करना है, आपको अपने काम से मतलब रखना है। तो ये नेगेटिव सेंटेंस है, ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। तो जब ये नेगेटिव है तो पॉजिटिव बनेगा, तो ये हो जाएगा विल यू, ठीक है। अब इंपेरेटिव सेंटेंसेस में आपको क्या बात याद रखनी है, देखिए अगर इंपेरेटिव सेंटेंस पॉजिटिव है तो आपको क्वेश्चन टैग वोंट यू का भी यूज कर सकते हैं आप, आप विल यू का भी यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर इंपेरेटिव सेंटेंस नेगेटिव सेंस को रिप्रेजेंट करता है तो तब हमें क्वेश्चन टैग में विल यू का यूज करना है, दे रहा है, तो ये याद रखने वाली बात है।
ये रूल और देखिए, देखिए रूल मैंने फर्स्ट लिख दिया है आपको, पहले आप रूल को समझ लीजिए, उसके बाद आप इनको देख लीजिएगा। देखिए if imperative sentences expresses annoyance और इरिटेशन, अगर इंपेरेटिव सेंटेंस दिया है और उसमें इरिटेशन या फिर एनोयंस दिखाई गई है, इरिटेशन यानी कि किसी से चिढ़ जाना, राइट, अगर ऐसी कोई सेंस नज़र आ रही है आपको सेंटेंस में, तो उस टाइम पे जब हम उनको क्वेश्चन टैग में चेंज करते हैं तो आपको कांट का यूज़ करना है। गॉट इट? इंपेरेटिव सेंटेंस है, इरिटेशन दिखाई जा रही है तो कांट यू का यूज़ करेंगे। तो एग्जाम्पल देखिए, <clears throat> शटअप। अब देखिए जब भी हम किसी से ज़्यादा दुखी हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, तब हम शटअप का यूज़ करते हैं। तो शटअप है और वर्ब स्टार्टिंग में है तो कौन सा सेंटेंस है, इंपेरेटिव सेंटेंस है, तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे shut up can't you, shut up can't you. Next देखिए, कीप योर माउथ शट, अपना मुंह बंद करो, यानी कि कोई हद से ज़्यादा बोल रहा है, हाँ, और हम इतने परेशान हो जाते हैं ना कि बस ये अपना मुंह बंद कर ले, और जब वो नहीं बंद करता तो एट लास्ट हमें क्या बोलना पड़ेगा, तो क्या बोलेंगे, can you keep your mouth shut, है ना, शट योर माउथ, हम ऐसे बोलेंगे। तो उसका क्वेश्चन टैग क्या होगा, keep your mouth shut can't you, क्या तुम नहीं रख सकते, कांट यू, ठीक है, इसका मतलब है अपना मुंह बंद रखिए, क्या तुम नहीं रख सकते अपना मुंह बंद थोड़ी सी देर दे, राइट। अब ये वाला रूल देखिए, देखिए अगर आपको कि एक ऐसा सेंटेंस दे दिया जाता है क्वेश्चन टैग बनाने के लिए जो कि लेट से स्टार्ट होता है, तो देखिए या तो आपको लेट्स नजर आएगा, जब भी आपको लेट्स नजर आता है तो मतलब कि अस को आप देखिए तो अस जो होता है वो ऑब्जेक्टिव केस होता है वी का, ठीक है, ये याद रखिएगा लेट्स। या फिर आ जाता है let him, let them, let her, इस तरीके से आपको सेंटेंसेस में मिलेंगे। या फिर कोई नाउन दे देंगे, जैसे कि यहाँ पे अगर लेट हिम ना देकर उन्होंने दे दिया लेट रोहन प्ले, रोहन को खेलने दो, या लेट गीता प्ले, इस, इस तरीके से भी दिया जा सकता है सेंटेंस। तो अगर आपको ये नज़र आ जाता है, अगर आपको लेटस नज़र आ रहा है तो समझ लीजिए क्वेश्चन टैग में हमें शैल के साथ वी लगाना है। एंड अगर ये नज़र आ गया let him, let them, let her, तो हमें क्वेश्चन टैग में विल के साथ में यू लगाना है। यहाँ पे शैल इसलिए लगेगा क्योंकि अस जो है वी का ऑब्जेक्टिव केस और आपको पता है आई और वी के साथ में हम शैल का यूज़ करते हैं, तो दैट्स द रीजन हम यहाँ पे शैल प्लस वी का यूज़ करेंगे। तो कैसे देखिए एग्जाम्पल, सेंटेंस है लेट्स गो। अब देखिए ये लेट हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, अगर हम इसको अलग अलग लिखना चाहें तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं लेट्स गो, या फिर आप इसको शॉर्ट फॉर्म में ऐसे भी लिखा जा सकता है लेट्स गो। तो दोनों ही तरीके से अगर आपके सामने सेंटेंस आता है तो क्या करना है, मैंने आपको बताया था कि अगर लेट्स आ गया है सेंटेंस में लेट्स, तो हमें क्या करना है, शैल वी का यूज करना है, शैल वी। और यहाँ पे वो जो रूल है कि पॉजिटिव है तो नेगेटिव बनेगा, नेगेटिव है तो पॉजिटिव बनेगा, वो यहाँ पे अप्लाई नहीं होगा, याद रखिएगा। लेट्स गो अगर है तो टैग जो है वो पॉजिटिव ही रहेगा, शैल वी, शैंट वी नहीं होगा, शैल वी होगा, पॉइंट टू बी नोटिस। अब ये देखिए लेट हिम डांस, उसको डांस करने दो, तो इसमें हम क्या करेंगे, चूंकि हिम आ गया है तो क्या बताया मैंने इसमें आपको, मैंने बताया है कि विल यू का यूज करेंगे। Let him dance, will you, तो ये एज इट इज ही रहने वाला है, बस हमें क्या करना है, आप चलो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ ऐसे, let let him dance, comma, comma तो लगाना ही है हम लोगों को, तो आप after that will you, will you. यहाँ पे मैंने पूरा सेंटेंस नहीं लिखा है, मैंने बस यहाँ पे जो हम क्वेश्चन टैग लगाएंगे वो ही बना, बता दिया है। तो क्वेश्चन टैग लगाते वक्त आपको याद रखना है कि कोमा जरूर आएगा और स्मॉल लेटर से स्टार्ट होगा क्वेश्चन टैग वाली क्लोज, तो इस तरीके से बन जाएगा। तो ये पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बहुत बार आते हैं लेट वाले सेंटेंसेस, तो बस आपको ये दो फैक्ट याद रखने हैं। अब ये वाले देखिए example, everything is fine, nothing has improved, something will be good. तो ये सारे के सारे सेंटेंस देखें, अगर आपको कैसे बनाएंगे आप पहले आप देख लीजिए। अगर आपको किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट एवरीथिंग नजर आता है, नथिंग नजर आता है या फिर समथिंग नजर आता है, राइट, तो आपको वहां पे क्वेश्चन टैग का जो सब्जेक्ट लेना है वो इट को बनाना है। याद रखिएगा इस बात को। क्या करना है, अगर आपको एवरीथिंग, नथिंग और समथिंग नजर आ रहा है एज अ सब्जेक्ट स्टेटमेंट में, तो क्या करना है आपको क्वेश्चन टैग का जो सब्जेक्ट होगा वो इट होगा। तो कैसे बनाएंगे, everything is fine, everything is fine, comma जरूर लगाना है, कोमा, इजंट इट, ये नेगेटिव ही बनेगा, ठीक है। इसमें वही रूल चलेगा कि अगर पॉजिटिव है तो नेगेटिव, नेगेटिव है तो पॉजिटिव, सब कुछ ठीक है, क्या सही नहीं है सब कुछ, ये सेंस हो जाएगी इसकी। नेक्स्ट देखिए, nothing has improved, negative sentence है तो क्या करेंगे, नथिंग हैज इम्प्रूव्ड, कुछ भी इंप्रूव नहीं हुआ, क्या कुछ इंप्रूव हुआ है, इसका मतलब क्या है, हैज इट का मतलब क्या है, क्या इंप्रूव हुआ है। समथिंग विल बी गुड, कुछ तो सही होगा, तो क्या करेंगे, समथिंग तरीके से, राइट। देखिए everything is fine, everything is fine comma isn't, isn't, ठीक है, एवरीथिंग इज फाइन, इजंट, ऐसा नहीं है क्या, nothing has improved, nothing has improved comma has it, क्या हो गया है, है ना। Something will be good, something will be good comma won't it, तो जब विल आया है तो मैंने बताया था कि पॉजिटिव सेंटेंस है तो वोंट का हम यूज करेंगे। तो होप ये सारे के सारे टैग आपको समझ में आ गए होंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है इंग्लिश में, आपको आना चाहिए, आपकी कन्वर्सेशन को और भी ज़्यादा इंप्रेसिव बना देगा ये वाला कॉन्सेप्ट। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, stay healthy and keep learning.